हेलो फ्रेंड, मैं Brijesh Kumar official YouTube channel G O V T jobs for you में आज का वीडियो लाइब्रेरियन और पर्सनल सेक्रेटरी से संबंधित है। लाइब्रेरियन के लिए एक पद है, एल थर्टीन का पद है और पर्सनल सेक्रेटरी के लिए एक पद है और एल एट का पद है, यानी इसी के अनुसार सैलरी मिलेगी। यह जो वेकेंट पोस्ट है on regular post purely through the deputation basis, यानी वैकेंसी जो है सरकारी नौकरी है बट डेपुटेशन बेसिस पे सिलेक्शन होगा। पोस्ट जो वैकेंट है सरकारी नौकरी के लिए है। इस पद के लिए लाइब्रेरियन पद के लिए क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट साइंस सब्जेक्ट है, post graduate qualification library information science में होना चाहिए और दस साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है रेपुटेटेड संस्था से। यदि आप डेपुटेशन बेसिस पे अप्लाई करना चाहते हैं तो असिस्टेंट लाइब्रेरियन या लाइब्रेरियन वर्किंग नॉलेज आपके पास होनी चाहिए और पाँच साल का रेगुलर सर्विस एक्सपीरियंस होनी चाहिए पे लेवल बारह के अनुसार, और दस साल का रेगुलर सर्विस एक्सपीरियंस होनी चाहिए पे लेवल इलेवन के अनुसार। एज लिमिट छप्पन साल है। और पर्सनल सेक्रेटरी के लिए जो क्वालिफिकेशन है P A steno working in central या स्टेट गवर्नमेंट या यूनिवर्सिटी से आप हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, और दो साल का regular service experience pay level seven और सिक्स ईयर का regular service experience pay level six का अनुसार। एज लिमिट है छप्पन साल। अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि चौदह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस है। डेट कम है यानी, और आज ही यह नोटिफिकेशन आया है। इंडिया के कोई भी आदमी अप्लाई कर सकता है और period of deputation shall be two year, यानी दो साल का डेपुटेशन है। और हमने जो थंबनेल बनाया है सरकारी नौकरी किया है तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी दो साल का डेपुटेशन बेसिस पे इसमें बता रहा है, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना। और अदर जो डिटेल जानकारी है वो तो आप देख ही रहे हैं। इसमें अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले नोटिफिकेशन को एक बार ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि यह जो अप्लीकेशन फॉर्म है, आ, मैं कह रहा था कि अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले नोटिफिकेशन एक बार ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले अप्लीकेशन जो नोटिफिकेशन है उसको पढ़ लेना आपके लिए बेटर रहता है। वीडियो में हम पूरा जानकारी नहीं बता पाते हैं क्योंकि वीडियो लंबा होने का डर रहता है। हमें लगता है कि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो आप नहीं देख पाएंगे, इसलिए अप्लीकेशन फॉर्म आपको अप्लाई करेंगे तो आपको क्या लिखना है ये तो आपके पास ही है। सी वी आप सेंड कर सकते हैं यहाँ पे जहाँ पे आवेदन आमंत्रित हैं। अप्लीकेशन फॉर्म नीचे है वो भी आपको सेंड करना है। या जो वैकेंसी है रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट में आवेदन आमंत्रित किया गया है और यही अप्लीकेशन फॉर्म है जो आपको फिल करके सेंड करना है। यह जो वैकेंसी है ना, जो रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, यह संस्था बेंगलोर से बिलोंग करती है। लेकिन देखिए वैकेंसी कहीं का भी हो नौकरी लगना चाहिए और दूर भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं रहता है, इसलिए आप अप्लाई ज़रूर करें।